कोरोना संक्रमण के बढ़ते खतरे के कारण बंद की गई दिल्ली सार्वजनिक परिवहन को लॉकडाउन के चौथे चरण में केंद्र सरकार की ओर से छूट की संभावनाओं के बीच दिल्ली सरकार ने सार्वजनिक परिवहन को अठारह मई से शुरू करने की पूरी तैयारी कर ली है। दिल्ली सरकार के आदेश पर D T C व डिम्ट्स ने अपने चालकों और परिचालकों को तैयार रहने को कहा है। दोनों एजेंसियां सौ फीसद बसों को सड़कों पर उतारने के लिए तैयार हैं। बताया जा रहा है कि सड़कों पर दौड़ने वाली बसों को हर फेरे के बाद बस अड्डे पर ही सैनिटाइज किया जाएगा। बसों को सैनिटाइज के लिए डिपो में भेजने की आवश्यकता भी नहीं पड़ेगी। कोरोना के संक्रमण के चलते एक बस में बीस से बाईस यात्रियों को सफर की अनुमति होगी। इससे ज्यादा बस में सवारी नहीं बैठ सकेंगी। शारीरिक दूरी का ठीक ढंग से पालन हो, इसके लिए हर बस में दो मार्शल तैनात रहेंगे। D T C लगभग तीन हजार सात सौ पचास बसों का परिचालन करता है। वहीं D T C और क्लस्टर बसों की कुल संख्या छह हजार के करीब है। D T C और डिम्ट्स को निर्देश दिया गया है कि वे अपनी बसें तैयार रखें। दिल्ली परिवहन मंत्री कैलाश गहलोत का कहना है कि केंद्र सरकार की अनुमति देती है तो हम सौ फीसद बसों का परिचालन करेंगे। जनता से भी अपील है कि वे परिवहन व्यवस्था को लेकर नियमों का पालन करें।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।